Welcome to the session. आप सभी ने देखा कि Chapter 4 और Chapter 4 के पार्ट 1 और पार्ट 2 में किस तरीके से भारत जब आज़ाद हुआ तो अपने, उन्होंने अपनी विदेश संविधान निर्माताओं ने हमारी विदेश नीति को एक दिशा दी और उसके बाद किस तरीके से भारत ने सारे ही विश्व में जो उस समय धड़े बने हुए थे उनसे खुद को अलग रखते हुए एक स्वतंत्र नीति अपनाई। फिर मैंने आपको बताया कि चीन के साथ हमारे जो संबंध थे वो किस तरीके से बदले। 1962 में जब भारत का चीन के साथ युद्ध हुआ तो भारत की छवि को देश और विदेश दोनों ही जगह से बहुत बड़ा धक्का लगा। इस संकट से उबरने के लिए भारत को अमेरिका और ब्रिटेन दोनों से सैन्य मदद की गुहार लगानी पड़ी। सोवियत संघ इस संकट की घड़ी में तटस्थ बना रहा। चीन युद्ध से भारतीय राष्ट्रीय स्वाभिमान को चोट पहुँची, लेकिन इसके साथ साथ एक राष्ट्रवादी भावना का भी हमारे देश में विकास हुआ। कुछ प्रमुख सैन्य कमांडर जो उस समय के थे, या तो उन्होंने इस्तीफा दिया या अवकाश ग्रहण कर की कर लिया। नेहरू के नजदीकी सहयोगी और तत्कालीन रक्षा मंत्री वी के कृष्ण मेनन को भी मंत्रिमंडल से इस्तीफा देना पड़ा। उस समय जो हमारी सामरिक गलतियाँ रहीं, स्ट्रेटेजिक मिस्टेक्स जो हमने की, उससे हमारी सरकार की छवि को नुकसान हुआ और नेहरू जी की खुद की जो छवि थी वो भी धूमिल हुई। चीन के इरादों को समय रहते ना भाप पाने और सैन्य तैयारी ना कर पाने को लेकर भी नेहरू जी की बड़ी आलोचना हुई थी। और यही वो समय था जब हमने अपने विदेश नीति के बारे में, अपनी सैन्य नीति के बारे में एक नए सिरे से देखना शुरू शुरू किया था। और भारत की जो स्ट्रेटेजिक और जियोग्राफिकल लोकेशन थी, जो उसकी इंपॉर्टेंस थी, उसको भी हमने पहुंचाना, पहचाना। दक्षिण में जहां हम इंडियन ओशन था, वेस्ट में पाकिस्तान और अरेबियन ओशन था, ईस्ट में अगर हम कहें तो ईस्टर्न पाकिस्तान उस समय का, बंगाल की खाड़ी और बाकी ईस्टर्न कंट्रीज थे। और नॉर्थ में अगर हम देखें तो फिर हम कह सकते हैं कि एशियन कंट्रीज, जिनमें कि रशिया था, जिनमें कि कजाकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान जैसे मध्य एशियाई देश थे, रशिया था, और हमारा north eastern area, Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Tripura, Manipur, Mizoram, Megha, Nagaland, ये सारे राज्य उस समय इनकी इंपॉर्टेंस हमको समझ में आई, क्योंकि ये राज्य काफी लंबे समय से उपेक्षा के शिकार रहे थे, आर्थिक रूप से बहुत पिछड़े थे और कई राज्य उनमें से केंद्र शासित प्रदेश थे। मणिपुर और त्रिपुरा को उस समय केंद्र प्रशासित केंद्र शासित प्रदेशों का दर्जा प्राप्त था, लेकिन उनको अपनी विधानसभा के निर्वाचन का अधिकार दिया गया। नागालैंड को एक अलग प्रांत का दर्जा दिया गया ताकि वहां पर एक नए सिरे से विकास किया जा सके और वहां के लोगों को भारत, जो कि एथिन एथनिकली कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं चाइना के ज्यादा करीब थे, लेकिन क्योंकि सीमांकन के बाद वो भारत के अंदर आए थे तो कहीं ना कहीं वो भारत के पास रहे, वहां के लोगों की भावनाएं भारत के साथ जुड़ी रहीं और काफी बड़ी सफलता इस दिशा में देखने को बाद में मिली।
पाकिस्तान के साथ हमारा युद्ध और शांति की वार्ताएँ लगातार चलती रही। सबसे पहला मसला जो आया वो था कश्मीर का। कश्मीर को लेकर पाकिस्तान के साथ बंटवारे के तुरंत बाद ही संघर्ष छिड़ गया था। उन्नीस में कश्मीर में भारत और पाकिस्तान की सेनाओं के बीच एक दूसरे के विरुद्ध प्रॉक्सी वार या फिर छाया युद्ध छिड़ा हुआ था। डायरेक्ट वॉर नहीं था, लेकिन कहीं ना कहीं झड़प जो है छुटपुट चलती रहती थी। यह संघर्ष पूर्ण व्यापी युद्ध का रूप उस समय नहीं ले पाया। 1948 में भी आप जानते हैं जब कश्मीर का भारत में विलय किया गया, वहाँ के राजा ने लिख करके दिया, उसके बाद ये स्थिति थोड़ी सी एस्केलेट हुई। लेकिन उस समय भारत ने एक बहुत बड़ी, हम कह सकते हैं, स्ट्रेटेजिकल मिस्टेक करी जो बाद में जाकर के लगी कि यूनाइटेड नेशन को एज अ ऑब्जर्वर वहाँ पे नियुक्त किया गया और संयुक्त राज्य अमेरिका को बीच में लाने का प्रयास किया गया। ठीक है, तो भारत कहीं ना कहीं हम कह सकते हैं जो एक रवैया अपनाने की कोशिश कर रहा था तटस्थता की, गुटनिरपेक्षता की, भारत वो नहीं अपना पाया पूरे तौर पर। कुछ बहुत हद तक भारत का प्रयास सफल रहा, लेकिन कहीं ना कहीं उसका नुकसान भी देखने को मिला और उस रवैये पर हम पूरी तरीके से कामयाब नहीं हो पाए। संयुक्त राष्ट्र संघ के हस्तक्षेप से इस लड़ाई का अंत हुआ। बाद में भारतीय प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री और पाकिस्तान के जनरल अयूब खान के बीच में 1966 में ताशकंद का समझौता हुआ। आप जानते हैं इसी समझौते के बाद पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी की मृत्यु हो गई थी। सोवियत संघ ने इसमें मध्यस्थता की भूमिका निभाई। 1956 की लड़ाई में भारत ने पाकिस्तान को बहुत ज्यादा सैन्य क्षति पहुँचा दी थी, इसीलिए हम कह सकते हैं कि बहुत हद तक भारत पाकिस-, भारत ने पाकिस्तान को कंट्रोल में करने में जो है वो पूरी तरीके से कामयाबी पा ली थी। लेकिन पाकिस्तान के जो बाद के रिलेशनशिप्स रहे, चाहे वो अमेरिका के साथ या चाइना के साथ, उनको जो एयरक्राफ्ट मिले, कहीं ना कहीं पाकिस्तान बार-बार ये कोशिश करता रहा कि भारत को युद्ध में उलझाए रखा जाए। इसके बाद आया आजादी के बाद का तीसरा दशक 1980s का। 1971 की शुरुआत हुई ईस्टर्न पाकिस्तान में विद्रोह के साथ, जिसको हम बांग्लादेश युद्ध के नाम के से जानते हैं। हाल ही में इसकी 50वीं सालगिरह मनाई गई है, तो आपके लिए एग्जाम के हिसाब से ये इंपॉर्टेंट भी है। 1970 में पाकिस्तान के सामने एक गहरा अंदरूनी संकट आ खड़ा हुआ। पाकिस्तान के पहले आम चुनाव में खंडित जनादेश सामने आया। जुल्फिकार अली भुट्टो, जो कि पश्चिमी पाकिस्तान, जो आज का पाकिस्तान है, यहाँ से उनकी पार्टी विजय हुई, और मुजीबुर रहमान की पार्टी, जो कि अवामी लीग के नाम से जानी जाती थी, वो पूर्वी पाकिस्तान, जिसको कि हम आज के बांग्लादेश के नाम के जान, के नाम से जानते हैं, उसने जोरदार कामयाबी हासिल की। पश्चिमी पाकिस्तान के नेताओं के हाथों में अपने साथ हुए दोयम दर्जे के नागरिक बर्ताव के विरोध में ये नतीजा आया था और पूर्वी पाकिस्तान की बंगाली जनता ने इस पार्टी को वोट दिया था। अवामी लोग जो मुजीबुर रहमान की पार्टी थी, भारत के ये काफी करीब थे।
पाकिस्तान के शासक इस जनादेश को स्वीकार नहीं कर पा रहे थे। अवामी लीग एक परिसंघ बनाने की मांग कर रही थी, लेकिन इस मांग को स्वीकार करने के लिए कोई भी तैयार नहीं हुआ, जिसके विद्रोह में ये नतीजा चुनाव का 1970 का आया। इसकी जगह पाकिस्तानी सेना ने 1971 में शेख मुजीबुर रहमान को गिरफ़्तार कर लिया और पूर्वी पाकिस्तान के लोगों पर जुल्म ढालने का प्रयास किया गया। जवाब में पूर्वी पाकिस्तान की जनता ने अपने इलाके यानी मौजूदा बांग्लादेश को पाकिस्तान से मुक्त कराने के लिए संघर्ष छेड़ दिया। 1971 में पूरे साल में भारत में 80 लाख शरणार्थियों का बोझ वहन करना पड़ा। ये शरणार्थी पूर्वी पाकिस्तान से भागकर भारत के नजदीकी इलाकों, जो कि बंगाल और असम का इलाका था, वहाँ पर इन्होंने शरण ली, रिफ्यूजीज के रूप में आए। भारत ने बांग्लादेश के मुक्ति संग्राम को नैतिक समर्थन भी दिया और भौतिक सहायता जो भी भारत उस समय दे सकता था वो भी भारत ने दी थी। तो आपने देखा कि किस तरीके से भारत कहीं ना कहीं अगर हम उसको रेट्रोस्पेक्शन रेट्रोस्पेक्शन में जाकर के आज एनालिसिस करते हैं तो बहुत बड़ी कूटनीतिक कामयाबी ये भारत के लिए एक थी कि ईस्टर्न पाकिस्तान और वेस्टर्न पाकिस्तान के रूप में पाकिस्तान ने जो भारत को घेर रखा था उससे भारत ने अपने आप को आजाद कराया और ईस्टर्न पाकिस्तान जो कि एक बहुत हद तक एक हम कह सकते हैं लिबरलिस्ट रूप रूप में उभर करके सामने आ रहा था, वो पश्चिमी पाकिस्तान के इन्फ्लुएंस से अलग हुआ। उसके स्ट्रेटेजिक फायदे भी भारत को बाद में मिले। हालाँकि रिफ्यूजीज की समस्या बहुत समय तक बनी रही, आज भी बनी हुई है। भारत और बांग्लादेश के बीच में जो सीमा को लेकर के विवाद था वो भी अभी हाल ही में खत्म हुआ। लेकिन ओवरऑल अगर आप देखें तो ये भारत के लिए एक बहुत ही बड़ी कूटनीतिक विजय थी और यहीं से हम कह सकते हैं कहीं ना कहीं भारत की एक नए दौर में शुरुआत हुई, जब भारत के जो स्ट्रेटेजिकल हम कह सकते हैं जो एक रणनीति बनाने वाले लोग थे उनको ये लगा कि हाँ हमारे अंदर वो दम, वो ताकत और वो रवैया है जिससे कि हम विश्व जो एक वैश्विक व्यवस्था है उसमें एक अलग तरीके से भी अपना रोल प्ले कर सकते हैं और स्वतंत्र रहते हुए कहीं ना कहीं हम अपने हितों को साध भी सकते हैं। उस समय भी अमेरिका से भी प्रतिक्रिया देखने को मिली थी, चाइना से भी प्रतिक्रिया देखने को मिलती थी मिली थी, क्योंकि एशिया में अगर कुछ भी होता था तो चाइना का, रशिया का जो भी बड़े प्लेयर्स थे एशिया के, उनका कहीं ना कहीं उसमें इन्फ्लुएंस जरूर होता था। लेकिन भारत ने भी अब अपने आप को उस लीग में खड़ा कर दिया था इस घटना के बाद। तो आपने देखा कि किस तरीके से Chapter 4 के फोर के Part 3 में भारत ने अपना एक नया रूप विश्व व्यवस्था के सामने रखा। Chapter 4 के Part 3 में इतना ही। इसके अलावा एक पार्ट 4 और है जो इसका लास्ट पार्ट है, उसके बाद ये चैप्टर आपका क्लोज होगा। आप सभी लोग Examrace Hindi को जरूर subscribe करिए, डेली बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन यहाँ पर अपलोड होते हैं। Thank you.